Hello my dear students welcome to my channel मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रही हूँ कि आप लोग मेरे वीडियोस देख तो लेते हैं, लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। अब जल्दी जल्दी जाओ और मेरे चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो और शेयर करना भी मत भूलना।
नमस्कार छात्रों छात्रों आज हम क्लास एट्थ का सूरदास के पद, सूरदास के पद जो के प्रश्न अभ्यास करेंगे। चलो शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक, बालक श्री कृष्ण किस लोभ के कारण दूध पीने के लिए तैयार हुए? ये पद हैं, सूरदास ने लिखे हैं और उसमें श्री कृष्ण के बालपन का वर्णन किया है कि जब बात्सल्य रस का भरपूर वर्णन है इस, इन दोनों पदों, इन पदों में। तो यहाँ पर श्री कृष्ण जो हैं छोटे हैं और उन, वह अपनी माता यशोदा से अपनी बेणी जो है, अपनी चोटी जो है कब बढ़ेगी इसके बारे में बात कर रहे हैं। और माता यशोदा जो है उनको तरह तरह के उलाहना देकर, मीन उनके बातें से रिझाते हुए कहती है कि आप ये पियो, ये खाओ, इस तो आपके बाल बढ़ जाएँगे। उनके बालपन का बहुत ही सुंदर वर्णन किया गया है इन पदों में। तो बालक श्री कृष्ण जो है किस लोभ, लोभ मीन लालच, लालच ग्रीडी के कारण जो है दूध पीने के लिए तैयार हो रहे हैं। तो क्या माता यशोदा जो है वह उनको जो वह दूध नहीं पीना चाहते हैं और दूध पीने के लिए क्या कह रही है, तब वह पीना शुरू कर देते हैं। तो देखते हैं उत्तर में, माता यशोदा ने श्री कृष्ण को बताया कि दूध पीने से उनकी जो चोटी है, मीन चोटी मीन बेनी, आपके बालों से बालों, बाल होते हैं, बालों को गोंद गूंथ कर बनाई जाती है चोटी, तो बलराम भैया की तरह हो जाएगी। मीन उन बलराम के अच्छे होंगे बाल और उनकी चोटी अच्छी बनती होगी, तो उन उस उनको बता रही है कि आपकी भी चोटी जो है वह बा बलराम भैया के जैसी हो जाएगी अगर आप दूध पीना शुरू कर दोगे तो। श्री कृष्ण अपनी चोटी बलराम जी की चोटी की तरह मोटी और बड़ी करना चाहते हैं और इसी लोभ के कारण, इसी लालच के कारण बच्चों वे दूध पीने के लिए तैयार हो जाते हैं, क्योंकि उनको दूध पसंद नहीं था, वह सिर्फ माखन रोटी ही पसंद करते थे। तो वह उनके बाल, वो, वो अपने बालों की चोटी जो है मोटी करना चाहते हैं और माता यशोदा कहती है कि आप दूध पीने के लिए, दूध पियो तभी आपके जो चोटी जो है मोटी हो जाएगी।
अब आगे, श्री कृष्ण अपनी चोटी के विषय में क्या क्या सोच रहे थे? अब अपनी चोटी के विषय में श्री कृष्ण जो हैं वह क्या क्या सोच रहे हैं, तो आइए उत्तर के माध्यम से जानते हैं। श्री कृष्ण अपनी चोटी के विषय से विषय में सोच रहे थे कि उनकी जो चोटी भी बलराम भैया की तरह लंबी मोटी हो जाएगी, फिर वह नागिन जैसी लहराएगी। मीन चोटी की तुलना किससे की? नागिन से। जैसे नागिन जो होती है लंबी मोटी होती है, उसी तरह जो श्री कृष्ण सोच रहे हैं कि मेरी चोटी भी हो जाएगी। दूध की तुलना में श्री कृष्ण कौन से खाद्य पदार्थ, मीन खाने वाले जो पदार्थ होते हैं, को अधिक पसंद करते हैं? अब दूध दूध के कंपैरिजन में श्री कृष्ण जो हैं कौन से अन्य व्यंजन या पदार्थ कह लीजिए या वेजिटेबल्स या कुछ और चीज़ें जो हैं उनको खाने में पसंद हैं, उनके बारे में बात हो रही है यहाँ पर। तो उनको दूध की तुलना में श्री कृष्ण को माखन रोटी अधिक पसंद है। सिर्फ दूध की तुलना में दूध पसंद नहीं है और माखन रोटी उनको बहुत ही अधिक पसंद है। तै ही पूत अनोखी जायो। पंक्तियों में ग्वालन के मुंह मन के कौन से भाव मुखरित हो रहे हैं? इन पंक्तियों में ग्वालनें जो हैं वह माता यशोदा से शिकायत कर रही हैं, कह रही हैं कि तै ही पूत अनोखी जायो, कि पूत होता है पुत्र, कि पंक्ति ग्वालन के मन में यशोदा के लिए श्री कृष्ण जैसा पुत्र पाने पर ईर्ष्या की भावना व कृष्ण से के उनका माखन चुराने पर क्रोध के भाव मुखरित हो रहे हैं। मीन ग्वालनों को गुस्सा आता है जब श्री कृष्ण उनका माखन चुरा कर खाते हैं तो वह माता यशोदा से ईर्ष्या करती हैं कि उन्होंने कृष्ण जैसे पुत्र को जन्म दिया है, इसलिए वह यशोदा माता को उलाहना दे रही हैं, मीन शिकायत कर रही हैं कि आपने ऐसे पुत्र को जन्म दिया। दोनों पदों में, दो ही पद है ना सूरदास के पदों में, तो उन दोनों पदों में से आपको कौन सा पद अधिक अच्छा लगा और क्यों लगा, ये आपको अपने विचार देने हैं। तो आइए उत्तर के माध्यम से देखते हैं कि क्यों दोनों पदों में आपको और या मुझे या लेखक को कौन से बातें जो हैं अच्छी लगी हैं। दोनों पदों में प्रथम पद सबसे अच्छा लगता है, क्योंकि यहाँ बाल स्वभाव वश मीन बचपन बचपन के कारण बच्चे बड़ी तोतली तोतली बातें करते हैं ना, मीठी मीठी बातें करते हैं जो बड़ों को बहुत अधिक पसंद आती हैं। तो ऐसे ही कृष्ण का जो बाल रूप है, स्वभाव है, वह प्रायः श्री कृष्ण दूध पीने में आनाकानी किया करते थे। तब एक दिन माता यशोदा ने प्रलोभन दिया कि कान्हा तू नित्य नित्य मीन हर रोज प्रतिदिन कच्चा दूध पिया कर। मीन कच्चा दूध पीने को बोल रही है माता यशोदा। इससे तेरी चोटी दाऊ दाऊ कौन थे? बलराम, उनके बड़े भाई, जैसी मोटी लंबी हो जाएगी। मैया के कहने पर कान्हा दूध पीने लगे। तो बच्चों, आपके घरों में भी आपकी मम्मी आपको भी उलाहना प्रलोभन देती होगी, कुछ बातें उन आपको आप नहीं करते होंगे उनकी इच्छा अनुसार, तो वो आपको भी रिझाने के लिए, खुश करने के लिए, जैसे माता यशोदा जो है अपने पुत्र श्री कृष्ण की चोटी को लंबा बनाने के लिए उसको दूध पीने का प्रलोभन दे रही है, उसी प्रकार आपकी मम्मी भी आपको खाना खाने के अलग अलग प्रलोभन देती होगी। तो ये तो रीत चली आई है माँ और बच्चों के बीच में। माँ सब अपने बच्चों के बारे में जानती है कि कैसे उनको क्या अच्छा लगता है, उनको क्या अच्छा नहीं लगता है, है ना। तो आगे पढ़ते हैं कि मैया के कहने पर कान्हा जो है दूध पीने लगे। अधिक समय बीतने पर, अब ज़्यादा समय हो गया होगा, जैसे हफ्ते में भी बच्चे बोलने लग पड़ते हैं, दो तीन दिन में भी बोलने लग पड़ते हैं। तो श्री कृष्ण अपने बालपन के कारण माता से अनुनय विनय करते हैं, प्रार्थना करते हैं कि तुम्हारे कहने पर मैंने दूध पिया, पर फिर भी मेरी चोटी नहीं बढ़ रही है। उनकी माता से उनकी नाराज़गी व्यक्त करना, मीन वो नाराज़ हो रहे हैं अपनी माता से कि मेरी चोटी तो बढ़ी नहीं, दूध ना पीने का हट करना, बलराम भैया की तरह चोटी पाने का हट, हट करना, हठ ठ है ये, प्रिंटिंग में थोड़ा मिस्टेक है। तो टाइप में हृदय को बड़ा ही आनंद देता है जब ऐसी बातें करते हैं। तो इन बातों से क्या, इन बातों को सुनकर जो है एक आनंदपूर्ण भाव उत्पन्न हो जाते हैं। हम हम अगर हमें ही ये पद पढ़कर इतना अनुभव हो रहा है तो उस समय माता यशोदा को कितना अच्छा लगता होगा जब कृष्ण ऐसी बातें करते होंगे, है ना।
दूसरे पद को पढ़कर बताइए कि आपके अनुसार उस समय श्री कृष्ण की उम्र क्या रही होगी। अब दूसरे पद को हमने पढ़ा तो उसके अनुसार बताना है छात्रों कि श्री कृष्ण की उम्र जो थी, एज जो थी, वह क्या रही होगी। तो दूसरे पद को पढ़कर लगता है कि उस समय श्री कृष्ण की उम्र चार से सात साल रही होगी, क्योंकि इसी उम्र में बच्चों, बच्चे जो हैं बड़ी मीठी मीठी बातें, अनजाने होते हैं ना, कुछ जानते नहीं हैं तो ऐसी बातें करते हैं। तो चार से सात साल रही होगी श्री कृष्ण जी की आयु, एज। तभी उनके छोटे छोटे हाथों से सावधानी बरतने पर भी माखन बिखर जाता था। मीन वो जितनी भी सावधानी रखें फिर भी माखन जो था वह नीचे गिरी जाता था और पता चल जाता था कि ये ना माखन चुराया है इन्हों श्री कृष्ण ने, मुंह में भी लगा रहता था, है ना। तो ये थे कुछ आपके NCERT के प्रश्न उत्तर। अब भाषा की बात भी है तो भाषा की बात भी कर लेते हैं। भाषा की बात में कहा गया है कि श्री कृष्ण गोपियों का माखन चुरा चुरा कर खाते थे, इसीलिए उन्हें माखन चुराने वाला भी कहा जा गया है। इसके लिए एक शब्द दीजिए। मीन माखन चुराने वाले को क्या बोलते हैं? माखन चोर। आपकी परीक्षा में आ सकता है, माखन चुराने वाला कौन? माखन चोर। बटर, माखन किसको बोलते हैं? बटर को। श्री कृष्ण के लिए पांच पर्यायवाची शब्द लिखिए। अब छात्रों आप तो जानते हैं श्री कृष्ण के कितने ही नाम हैं, कितने ही नामों से उनको बुलाया जाता है, तो सिर्फ पांच पर्यायवाची बताने हैं श्री कृष्ण के। तो श्री कृष्ण के पर्यायवाची हैं गोविंद, उनको गोविंद भी कहा जाता था, रणछोड़ भी कहा जाता है, वसुदेव, मुरलीधर और नंदलाल भी कहा जाता है। तो ये श्री कृष्ण के पर्यायवाची हो गए। और आगे भी देखते हैं कि नेक्स्ट प्रश्न क्या है आपकी पुस्तक में। कुछ शब्द परस्पर मिलते जुलते अर्थ वाले होते हैं। परस्पर मीन आपस में मिलते जुलते अर्थ वाले होते हैं, उन्हें पर्यायवाची कहते हैं। और कुछ विपरीत अर्थ वाले भी होते हैं, कुछ अपोजिट भी होते हैं और कुछ समानार्थी भी होते हैं। मीन हर टाइप के होते हैं पर्यायवाची शब्द। मीन कुछ अपोजिट होते हैं, कुछ समानार्थी होते हैं, तो पर्यायवाची कहे जाते हैं। और विपरीत अर्थक शब्द विलोम शब्द, मीन विपरीत अर्थक शब्द को भी विलोम शब्द कहा जाता है, मीन ऑपोजिट वर्ड कहा जाता है। जैसे अब कुछ लिख के बताते हैं आपको, कि पर्यायवाची और विपरीतार्थक कैसे होते हैं। पर्यायवाची देखिए, चंद्रमा के कितने ही नाम है, कैसे बुलाया जाता है। तो चंद्रमा को आपको, आप इसमें से कई नाम जानते भी हैं, है ना। चंद्रमा को शशि, इंदु, राका, मधुकर, भ्रमर, भौरा, है ना। किसके नाम है ये? ये ए, चंद्रमा के तो तीन नाम है, शशि, इंदु, राका, और भी कई नामों से बुलाया जाता है। और मधुकर किसको बोलते हैं? मधुकर भमरे को बोलते हैं, भौरा, भमरा, है ना। ये क्या है? पर्यायवाची। मधुप, मधुप सूर्य, मधुप किसको बोलते हैं? सूर्य, रवि, अब रवि भी बोलते हैं, भानु भी बोलते हैं, दिनकर भी बोलते हैं। ये तो हो गए सूर्य के नाम, चंद्रमा के नाम और मधुकर भमरे के। अब उन विपरीत अर्थक भी देख लेते हैं कुछ। दिन और रात, ये भी तो पर्यायवाची हुए ना, विलोम शब्द हुए ना, ऑपोजिट मीन दिन का रात, डे नाइट, श्वेत शाम, white black, black and white, शीत उष्ण, है ना। कुछ और हैं पर्यायवाची शब्द। बेनी, बेनी जैसे आपके पद में आया है कि बेनी किसको बोलते हैं? चोटी को। मैया, मैया के विपरीत पर्यायवाची जननी, माँ, माता, ये आप सब लोग पढ़ चुके हैं पहले भी छोटी छोटी कक्षाओं में, आप इन जानते हैं। अब टफ की ओर जाना है जो आपको पता नहीं है। तो कुछ और पर्यायवाची देखती हूँ और वीडियो बनाऊंगी कि आपको जो है कंपटीशन लेवल तक ले जाएं, क्योंकि ये लेवल तो अभी स्टडी का है। दूध, दुग्ध, पय, गोरस, क्या क्या बोलते हैं दूध को? पय, गोरस, दुग्ध। और काड़त को क्या बोलते हैं? गुहत। बलराम, बलराम के और भी नाम है दाऊ और हलधर। डोटा, डोटा, डोटा जो है सुत, पुत्र, बेटा, ये हैं पर्यायवाची कुछ। अब विपरीतार्थ क्या है? लंबी, छोटी, श्याम, श्वेत, संग्रह, विग्रह, संग्रह करना किसी बात का, इकट्ठे करना और विग्रह करना, विज्ञ, अज्ञ मीन ज्ञानी और अज्ञानी, है ना, जानने वाला और ना जानने वाला। तो ये थे छात्रों आपके प्रश्न अभ्यास सूरदास के पद के। तो आपको अच्छे लगे होंगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
प्यारे बच्चों, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का नया नोटिफिकेशन मिल सके। लाइक और शेयर भी ज़रूर कर देना।